Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, IGNOU की तरफ से आज बहुत सारे अपडेट पब्लिश किए गए हैं। टर्म इन एग्जाम Result का एक और अपडेट पब्लिश किया गया है, Revaluation Result डिक्लेयर किया गया है, Assignment सबमिशन करने का गाइडलाइंस रिलीज किया गया है। साथ ही साथ 36 Convocation, जैसा कि आप लोग को पता है कि 3 अप्रैल को कंडक्ट करवाया जाने वाला है, तो उसको लेकर बहुत सारे Regional Centre की तरफ से अलग अलग नोटिफिकेशन रिलीज किए गए हैं। तो इन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। ah Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। और देखो, सबसे पहले तो जो भी स्टूडेंट का दिसंबर 2022 टर्म इन एग्जाम का अभी भी Result पेंडिंग था, वो लोग अपना Result चेक कर सकते हैं, क्योंकि टर्म इन एग्जाम Result का आज एक और लॉन्ग अपडेट पब्लिश किया गया। हालांकि मेरे पास जितने भी स्टूडेंट के रिकॉर्ड थे उन सब का Result डिक्लेयर कर दिया गया है, तो जो भी स्टूडेंट का Result पेंडिंग है वो लोग अपना Result चेक कर सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ Revaluation का भी एक और अपडेट पब्लिश किया गया है 29 मार्च तक, तो जो भी स्टूडेंट ने रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया होगा वो लोग अपना Result चेक कर सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और देखो, Revaluation Result डिक्लेयर होने में काफी टाइम लगता है, तो ऐसे आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। Revaluation Result डिक्लेयर होने में कम से कम 45 डेज टू 50 डेज तो लग ही जाता है, ठीक है, उससे ज्यादा ही लगता है, लेकिन कम से कम इतना टाइम तो लग ही जाता है। तो अगर आपका Result डिक्लेयर नहीं हो रहा है तो ऐसा टेंशन की बात नहीं है, आपको वेट करना पड़ेगा। एंड जैसा कि मैंने आप लोग को पहले भी बताया था कि term in exam form fill up करने का last date without any late fine 5 अप्रैल तक है, तो तब तक आप लोग 4 अप्रैल तक वेट कर लेना। अगर Result डिक्लेयर नहीं हो रहा है तो उस पेपर का फॉर्म फिलअप कर देना, एंड फॉर्म फिलअप करने के बाद से अगर आपका Result डिक्लेयर होता है ना आप पास हो जाते हो तो फिर आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। और ये IGNOU में हमेशा से चलते आ रहा है, तो इससे टेंशन की जरूरत नहीं है। तो आप लोग अपना Result चेक कर सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ आज Assignment सबमिशन करने का guidelines finally Delhi 1 Regional Centre की तरफ से रिलीज कर दिया गया है। कुछ दिन पहले गलती से आ, मैंने दिसंबर 2022 टर्म एग्जाम का Assignment सबमिशन करने का गाइडलाइंस शो करके दिखा दिया था, आ, उसके लिए I am extremely sorry for that. फिर उसके बाद से मैंने कट कर दिया था वो वीडियो को, लेकिन आ, आज फाइनली जून 2023 टर्म एग्जाम के लिए Assignment सबमिशन करने का guidelines Delhi 1 Regional Centre की तरफ से रिलीज कर दिया गया है। गाइडलाइंस आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, पीडीएफ फाइल टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया गया है। Delhi 1 Regional Centre में जितने भी स्टडी सेंटर हैं तो आपको स्टडी सेंटर वाइज बताया गया है कि किस मोड में आपको Assignment सबमिट करना है। ज़्यादातर स्टडी सेंटर तो ऑफलाइन ही Assignment सबमिशन ले रहे हैं, लेकिन कुछ कुछ स्टडी सेंटर हैं जहां पे गूगल फॉर्म से आपको Assignment सबमिशन करने की फैसिलिटी दी गई है, तो आप लोग गूगल फॉर्म से भी Assignment सबमिट कर सकते हैं। लेकिन आप जिस स्टडी सेंटर से बिलोंग करते हैं उसके अकॉर्डिंगली जो भी गाइडलाइंस आपको बताया गया उसी के हिसाब से ही आपको Assignment सबमिट करना है। अगर आपको बोला गया कि ऑफलाइन हार्ड कॉपी में सबमिट करना है, टाइमिंग दिया हुआ है, तो आपको उसी हिसाब से सबमिट करना है। अगर गूगल फॉर्म दिया गया है तो फिर आपको गूगल फॉर्म से ऑनलाइन सबमिट करना, अदरवाइज आपको ऑफलाइन ही सबमिट करना। तो यहाँ पे देख लो, जितने भी स्टडी सेंटर हैं, मैक्सिमम स्टडी सेंटर पे आप लोग देखोगे कि वहां पे हार्ड कॉपी में ही असाइनमेंट सबमिशन लिया जा रहा है। बस गिने चुने चार से पांच स्टडी सेंटर हैं जहां पे गूगल फॉर्म से आपको असाइनमेंट सबमिट करने की फैसिलिटी दी गई है, तो आप लोग उसके अकॉर्डिंगली में अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। गूगल फॉर्म से असाइनमेंट सबमिट करने में कोई इशू नहीं है, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। नॉर्मल सा गाइडलाइंस दिया गया है जो कि हर एक एक असाइनमेंट के गाइडलाइंस में दिया गया रहता है। इसमें डिटेल में चीजें लिखी हुई है, ठीक है, कि जितने भी गूगल फॉर्म आप लोग ने देखा होगा उसमें शॉर्ट में सारा चीज लिखा हुआ रहता है, लेकिन इसमें डिटेल में सारा चीज बताया हुआ है। उसको आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हैं क्योंकि नॉर्मल सही गाइडलाइंस है, पढ़ने जाऊंगा तो एक घंटा का वीडियो हो जाएगा, तो आप लोग खुद से ही समझ लेना। बस एक इसमें एक ही गड़बड़ी है कि जो पीडीएफ फाइल का मैक्सिमम साइज उन्होंने दिया है वो दस एमबी दिया हुआ है, ठीक है, जिससे स्टूडेंट को काफी प्रॉब्लम होता है क्योंकि आप लोग स्कैन करते हो तो दस एमबी से ज्यादा हो जाता है, फिर आपको रिड्यूस करना पड़ता है। लेकिन इसमें बोला गया तो आपको दस एमबी ही मैक्सिमम साइज रखना है। और इसमें DHI-1 Regional Centre की तरफ से जब भी गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है तो उसमें बोला जाता है कि आपको इनके तरफ से जो इशू किया गया फ्रंट पेज है वही यूज करने के लिए, ठीक है। तो ये है फ्रंट पेज जिसको आपको यूज करना होगा अगर आप गूगल फॉर्म से असाइनमेंट सबमिट कर रहे हो। तो यहाँ पे आपको अपना name, enrolment number, program code, course code, study centre code, name of the study centre, उनका address, mobile number, email address, और उसके बाद से सारा डिटेल सही है नहीं, उसके बाद येस कर लेना। उसके बाद से आप सबमिट कर सकते हो। वन बाई वन आपको असाइनमेंट सबमिट करना है। अगर आपने ऑफलाइन सबमिट कर दिया तो ऑनलाइन सबमिट नहीं करना है, एंड हर एक एक पेज पे आपको साइन भी करना है अगर आप ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करना चाहते हो तो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग सारा चीज़ पढ़ लेना, अगर कुछ ना समझ में आए तो मुझसे पूछ लेना, ओके। तो ये है DHI-1 Regional Centre की तरफ से गाइडलाइन जो कि फाइनली जून दो हज़ार तेईस टर्म एग्जाम के लिए रिलीज कर दिया गया है। उसके बाद से जो भी नोटिफिकेशन रिलीज किया गया सभी 36 Convocation को लेकर ही रिलीज किया गया है। 36 Convocation तीन अप्रैल को कंडक्ट करवाया जा रहा है IGNOU के हेडक्वार्टर में एंड ऑल ओवर इंडिया में जो जो रीजनल सेंटर है वहां पे। तो उनके तरफ से अब नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो गया है। जैसे कि आपको पता है कि इनविटेशन लेटर आपको मिलता है, उसके बाद से फिर आप लोग अटेंड कर सकते हो। तो उसको लेकर देहरादून रीजनल सेंटर की तरफ से एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है वो सब स्टूडेंट के लिए जिन्होंने किसी भी कारणवश अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है 36 Convocation के लिए। तो देखो उनके लिए क्या बोला गया है, ध्यान से समझना। देहरादून रीजनल सेंटर में जो Convocation होने वाला है वो आप लोग को ऑलरेडी पता होगा। बोल दिया गया है कि जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे डॉक्टर धन सिंह रावत, और उसका वेन्यू भी आप लोग को बता दिया गया है। वेन्यू है एमपी हॉल, राजीव गांधी नवोदय विद्यालय, रायपुर रोड, देहरादून, ठीक है। ये है वेन्यू और चीफ गेस्ट होंगे डॉक्टर धन सिंह रावत। उसके बाद से यहाँ पे ये बोला गया है कि जो भी स्टूडेंट Convocation अटेंड करना चाहते हैं तो उनको ये गूगल फॉर्म फिलअप करना होगा ताकि वो लोग इसका आई मीन संज्ञान ले पाए एंड आपका सीट रिजर्व हो, ठीक है। तो अगर आपने 36 Convocation के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर दिया है तब भी आपको ये फिलअप करना है। एंड अगर मान लो आपने 36 Convocation के लिए रजिस्ट्रेशन किया था, लेकिन फॉर्म में आप के पास एक ऑप्शन आता है कि क्या आप Convocation अटेंड करना चाहते हो या नहीं, तो वहाँ पे आपने नो कर दिया था, लेकिन अभी आपका मन में है कि चलो अटेंड कर लेते हैं, तब भी आप लोग ये गूगल फॉर्म को फिलअप करके उसके बाद से Convocation अटेंड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपने फी पेमेंट नहीं किया है तो आपको बोला गया है कि इमीडिएटली आप अपने Regional Centre विजिट कीजिए, छः सौ रुपये का पेमेंट कीजिए एंड उसके बाद से आप अटेंड कर सकते हो। तो ये देहरादून Regional Centre की तरफ से गूगल फॉर्म रिलीज किया गया है, जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। सिंपल सिंपल सा डिटेल है, सारा डिटेल फिलअप करोगे। यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन का आंसर देना है, that is what is your option while applying for degree, यानी कि आपने जब रजिस्ट्रेशन किया था तब क्या आपने ऑप्ट किया था। Fee paid online opted to attend convocation, fee paid online opted to get degree by post, ठीक है। तो जो भी आपने सिलेक्ट किया था वो आप uh, यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो और आपको बताना पड़ेगा कि आप अटेंड करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो। अगर आप अटेंड करना चाहते हो तो आपका सिटी सीट रिजर्व किया जाएगा एंड उसके बाद से आप अटेंड कर पाओगे। और अगर यहाँ पे आप इसमें फिलअप नहीं करते हो तो फिर आपका सीट वहाँ पे रिजर्व नहीं रहेगा, तो आप अटेंड नहीं कर पाओगे, आपके घर पे बाई पोस्ट आएगा, ठीक है। तो जो भी देहरादून Regional Centre के स्टूडेंट हैं वो इस गूगल फॉर्म में अपना प्रेजेंस बता देंगे कि आप अटेंड करने जा रहे हो या नहीं। उसके बाद से भुवनेश्वर Regional Centre की तरफ से भी 36 Convocation के लिए इनविटेशन लेटर जारी कर दिया गया है। आप लोग को वेन्यू भी बता दिया गया कि कहाँ Convocation होगा, M K C G auditorium, Utkal university, Bhubaneswar. And जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे संबल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर विधु भूषण मिश्रा, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट भुवनेश्वर Regional Centre से बिलोंग करते हैं एंड उन्होंने Convocation के लिए रजिस्ट्रेशन कर दिया होगा, तो ये वेन्यू को आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। उसी को लेकर ये इन्विटेशन कार्ड रिलीज किया गया और अगर आप जाते हो तो आपको इन्विटेशन कार्ड प्रिंट आउट करके लेके जाना पड़ेगा। उसके बाद से जयपुर Regional Centre की तरफ से भी 36 Convocation के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है एंड यहाँ पे जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे प्रोफेसर राजीव जैन, जो कि ऑनरेबल वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान का, राजस्थान के। एंड जो वेन्यू होगा वो होगा auditorium, international school of information and management, Mahavir Marg, Mansarovar, Jaipur three zero two zero two zero, ठीक है। तो ये है वेन्यू एंड आप लोग को ऑलरेडी पता है दस दस बजे तक पहुंच जाना है आपको। पहले ही पहुंच जाओगे तो अच्छा होगा क्योंकि स्कार्फ के लिए फिर आपको टाइम देना पड़ता है, आई मीन लाइन लगाना पड़ता है, फिर पैसे देने पड़ते हैं, उसके बाद से मिलता है। तो आप लोग पहले ही पहुंच जाना। बाकी दो दिन बाकी रहेगा तो और एक और नोटिफिकेशन आएगा जिसमें टाइमिंग वगैरह को लेकर बताया जाएगा, लेकिन नॉर्मली टेन थर्टी से स्टार्ट हो जाता है। आप लोग नाइन थर्टी टू टेन के बीच में पहुंच जाओगे तो बेहतर होगा, ओके। तो जयपुर Regional Centre की तरफ से भी आप लोग के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है कि थर्टी सिक्स Convocation कब से कंडक्ट करवाया जाएगा, कहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा एंड मैप का लिंक भी दे दिया गया है, तो इसको आप लोग चेकआउट कर लेना। और जो भी स्टूडेंट ने रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो वो लोग Convocation को अटेंड कर लेना। ये लाइफ टाइम का एक मोमेंट होता है जिसको आप हमेशा सेलिब्रेट कर सकते हो, तो इसलिए आप लोग जरूर अटेंड करना अगर आप एलिजिबल हो तो। उसके बाद से Patna sorry Jaipur regional centre की तरफ से तो ये है, उसके बाद से पटना रीजनल सेंटर की तरफ से भी रिलीज कर दिया गया है Convocation को लेकर नोटिफिकेशन। एंड आप लोग को ये भी बता दिया गया है कि कौन कौन से स्टूडेंट अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उनका नाम दे दिया गया, इनरोलमेंट नंबर दे दिया गया है, तो ये लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेना पटना रीजनल सेंटर के स्टूडेंट। एंड अगर इस लिस्ट में आपका नाम होगा तो आप लोग अटेंड कर सकते हो। साथ ही साथ आप लोग को वेन्यू भी बता दिया गया है, यहाँ पे प्रेमचंद रंगशाला राजेंद्र नगर पटना, ये है वेन्यू Convocation का। एंड जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे professor R K Singh, vice chancellor Pataliputra university, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट पटना रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं, अगर उन्होंने थर्टी सिक्स Convocation के लिए रजिस्ट्रेशन किया होगा तो यहाँ पे अपना नाम चेक कर लेंगे। उनके तरफ से भी आ, जो वेन्यू है वो बता दिया गया है। उसके बाद से अच्छा जयपुर रीजनल सेंटर ने तो ऑलरेडी यहाँ पे बता दिया राजीव जैन। उसके बाद से जम्मू रीजनल सेंटर की तरफ से भी इनविटेशन लेटर ऑलरेडी रिलीज कर दिया गया है एंड आप लोग को बता दिया गया है कि थर्टी सिक्स Convocation आप लोग का, I mean Jammu regional centre के जितने भी स्टूडेंट हैं वो कहाँ पे होगा, auditorium convention centre Gulami Bagh near Indira theatre Canal road Jammu. And जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे पद्मश्री डॉक्टर रविंद्र कुमार सिन्हा, जो कि ऑनरेबल वाइस चांसलर हैं श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी कटरा के, ठीक है। तो जितने भी जम्मू रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं वो इस वेन्यू को नोट डाउन कर लेंगे। सो, यही सब था इस वीडियो में IGNOU के डिफरेंट रीजनल सेंटर की तरफ से Convocation को लेकर जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था उसके बारे में मैं बता रहा था। Term exam result, revaluation result declare किया गया है, Assignment सबमिशन करने के गाइडलाइंस रिलीज किए गए हैं, इन सब के बारे में आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये सभी इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.